हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपक जैन है और मैं हूँ founder Infinity Gains LLP. Friends, सबसे पहले आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, तहे दिल से शुक्रिया यूट्यूब चैनल को इतना प्यार देने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए, लाइक और कमेंट करने के लिए। कल मुझे एक बहुत अच्छा कमेंट रिसीव हुआ जिसमें मिस्टर आयुष अग्रवाल हैं और उन्होंने मुझे ये लिखा कि सर, हर मैंने आपके पूरे 20-21 जो भी हमने अब तक वीडियो अपलोड किए हैं वो सारे वीडियो उन्होंने सुने हैं और उसके बाद उन्होंने बोला कि सर हर एक वीडियो में मैं देख रहा हूँ कि आप कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ इस तरीके का कंटेंट शेयर कर रहे हैं जो बिल्कुल यूनिक है। तो I am sure आगे आने वाले समय में भी आप लोगों का ऐसा ही प्यार और सहयोग अगर हमें मिलता रहा तो ऐसा ही कंटेंट और जो कि बहुत यूजफुल कंटेंट है हम आप लोगों के साथ बहुत रेगुलर बेसिस पर शेयर करते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं जब भी हम health insurance policy by करते हैं, क्लाइंट जब भी बाय करते हैं health insurance पॉलिसी, तो जो सबसे ज्यादा पूछे वा-, पूछा जाने वाला क्वेश्चन होता है वो होता है premium. Premium health insurance policy में प्रीमियम सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला एक क्वेश्चन होता है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि प्रीमियम एक हार्ड अर्न money है, बहुत मुश्किल से हर एक पैनी अर्न की जाती है। सो health insurance पॉलिसी की अगर बात करूं तो ये कहावत है, सस्ता रोए बार बार और महंगा रोए एक बार, बिल्कुल सटीक बैठती है। वो इस हिसाब से सटीक बैठती है कि सपोज करिए आपने health insurance पॉलिसी एक परचेज कर ली और सबसे पहले तो आपको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि आप health insurance पॉलिसी उस समय के लिए परचेज कर रहे हैं जब आपके ऊपर इमरजेंसी होगी, यानी जो अर्निंग मेंबर है वो भगवान ना करे वो उस समय पर बेड पर होंगे और आपके वाइफ या बच्चे इस पॉलिसी को यूज कर रहे होंगे आपके लिए। तो अगर हम बात करें, आपने सिर्फ सस्ते प्रीमियम के चक्कर में एक ऐसी हेल्थ पॉलिसी परचेज कर ली जिसमें रूम रेंट की भी कैपिंग है, जिसमें को पेमेंट भी है या बाकी दूसरे को पेमेंट्स हैं जैसे कि डॉक्टर्स फीस या आईसीयू का लिमिटेशन। अगर आपने ऐसी पॉलिसी परचेज कर ली तो जब भी हॉस्पिटलाइजेशन होगा तो याद रखिएगा आपको अपनी पॉकेट से बहुत सारा जो खर्चा है वो खुद बियर करना पड़ेगा। तो प्रीमियम इंपॉर्टेंट है और मैटर भी करता है health insurance पॉलिसी में, तो बट सिर्फ सस्ता होना health insurance पॉलिसी लेने के लिए कोई बहुत बड़ा क्राइटेरिया नहीं है। सो फ्रेंड्स, हम लोग बात करते हैं कि uh, जब हम एक health insurance पॉलिसी परचेज करते हैं तो प्रीमियम कैसे कैसे इम्पैक्ट करता है या प्रीमियम हमें कैसे पे करना होता है।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि जब हम एक health insurance पॉलिसी परचेज करते हैं तो हमारा प्रीमियम कैसे कैलकुलेट होता है। तो प्रीमियम कैलकुलेट होता है हमारे डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग, और health insurance पॉलिसी में प्रीमियम जो कैलकुलेट होता है वो लास्ट बर्थडे के बेसिस पर होता है। सपोज करिए अभी आपकी एज थर्टी इयर्स है और तो जब तक आप थर्टी फर्स्ट के कंप्लीट नहीं हो जाएँगे टिल लास्ट डेट तक भी, लास्ट डेट से एक दिन पहले तक, वो डेट तक आपका प्रीमियम थर्टी की एज पर ही काउंट होगा। सेकेंड, हम बात करते हैं जब भी health insurance पॉलिसी में इंडिविजुअल बेसिस पर प्रीमियम कैलकुलेट होता है और फ्लोटर बेसिस पर कैलकुलेट होता है। तो जब हम इंडिविजुअल बेसिस पर प्रीमियम कैलकुलेशन की बात करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि सपोज करिए हस्बैंड वाइफ एंड दो बच्चों की फैमिली है और उन्होंने डिसाइड किया कि हमें दस लाख रुपए का health insurance प्लान लेना है, तो हस्बैंड की एज के ऊपर उनका अलग से प्रीमियम कैलकुलेट होगा, वाइफ की एज पर आ, उनका प्रीमियम अलग से कैलकुलेट होगा और बच्चों का उनकी एज ब्रैकेट के अकॉर्डिंगली उनका प्रीमियम कैलकुलेट होगा। इंडिविजुअल बेसिस पर जब भी प्रीमियम कैलकुलेट होता है तो उस पर दस परसेंट का डिस्काउंट कंपनीज की तरफ से मिलता है, जिसको कि फैमिली डिस्काउंट बोला जाता है। दूसरा ऑप्शन जो होता है वो होता है फ्लोटर बेसिस। फ्लोटर बेसिस पर प्रीमियम एक कॉमन प्रीमियम लगता है जो कि head of the family, head of the family से मेरा मतलब ये है कि higher age of the person, higher age या तो हस्बैंड की भी हो सकती है या वाइफ की भी हो सकती है कुछ केसेस में। तो फ्लोटर बेसिस में एक ही प्रीमियम कैलकुलेट होता है और फ्लोटर का जो प्रीमियम होता है उस पर कोई डिस्काउंट नहीं होता। इसके अलावा आज की डेट में कंपनीज के पास ऑप्शन है जहाँ पर कि आप एक साल के लिए भी, दो साल के लिए भी और इकट्ठा तीन साल के लिए भी अपना health insurance पॉलिसी का प्रीमियम पे कर सकते हैं। और अगर आप दो साल या तीन साल के ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आपको कुछ कंपनीज साढ़े सात परसेंट और कुछ कंपनी आपको दस परसेंट तक का डिस्काउंट दे देती हैं आपके प्रीमियम पर। देन अगर हम health insurance की बात करें इंडिया में तो जीएसटी एप्लीकेबल होता है अट्ठारह परसेंट। देन हम बात करते हैं एडिशनल प्रीमियम फॉर एड-ऑन्स की, ये ऑप्शनल होते हैं। सपोज करिए आप अपनी health insurance पॉलिसी परचेज कर रहे हैं और ये आप ये चाहते हैं कि उसके अंदर आपको एक हॉस्पिटल कैश बेनिफिट लेना है या अगर आपको सेफ गार्ड बेनिफिट लेना है। ये बेनिफिट इस तरीके के होते हैं कि जो आपके पास ऑप्शनल होते हैं, आप चाहे तो इनको ले सकते हैं और आप चाहे तो इनको नहीं भी ले सकते हैं।
देन अगर आप एक health insurance पॉलिसी परचेज कर रहे हैं और अगर आपको पहले से कुछ बीपी, शुगर या थायराइड या इस तरीके का कुछ प्री एग्जिस्टिंग है, यानी कि पहले से कुछ मेडिकल एडवर्सिटी है, तो ऐसे केसेस में कंपनीज आपके प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेती हैं, बट ऐसे केसेस में आपको आ, आपके प्रीमियम के ऊपर 10 से 25% तक का एडिशनल प्रीमियम कंपनी को पे करना होता है। देन फ्रेंड्स हम लोग बात करते हैं employee and health worker discount की। Uh, इसका मतलब ये है कि कुछ कंपनीज अपने एम्प्लॉइज को और कुछ कंपनीज हेल्थ वर्कर्स को, यानी कि मेडिकल प्रैक्टिशनर जो डॉक्टर्स होते हैं, उन वो अगर पॉलिसी परचेज करते हैं तो उनको एडिशनल 5% तक का डिस्काउंट कंपनी देती है। देन फ्रेंड्स हम लोग बात करते हैं, आपने health insurance पॉलिसी परचेज कर ली और at the time of renewal आपके प्रीमियम पर क्या इंपैक्ट आता है? यस, health insurance पॉलिसी में प्रीमियम इंपैक्ट आ सकता है, प्रीमियम चेंजेस होते हैं बिल्कुल। सो, हम लोग फर्स्ट uh, बात करते हैं due to age band change. आप जब भी health insurance पॉलिसी परचेज कर रहे हैं तो आपको ये देखना पड़ेगा कि health insurance पॉलिसी के अंदर प्रीमियम के स्लैब्स होते हैं, यानी 36 से 44 का एक, एक स्लैब होता है, 45 की एज से 50 तक का एक एज स्लैब होता है, 51 से 55 तक का एक एज स्लैब होता है, 56 टू 60 अलग होता है, 61 टू 65 अलग होता है और 65 एंड अबव अलग होता है। तो at the time of renewal suppose करिए अगर आपकी एज के अंदर चेंज हुआ है तो आपके प्रीमियम में भी चेंज आएगा। At the time of renewal अगर पॉलिसी आपकी इंडिविजुअल चल रही है और आप at the time of renewal wife को पॉलिसी में ऐड करते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपके प्रीमियम के अंदर चेंज आएगा। सपोज करिए आपकी और आपके वाइफ की पॉलिसी चल रही है और आप न्यू बॉर्न बेबी को एडिशन करना चाहते हैं तो भी आपके प्रीमियम में चेंज आएगा। ऐसी कंडीशन में आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि बेबी मिनिमम 91 डेज का होना चाहिए, तभी usually companies baby new born baby का एडिशन करती हैं। देन हम बात करते हैं price revision by insurer. So, so आपने देखा होगा पीछे 2020 के बाद से, कोविड के बाद से काफी सारी कंपनीज ने प्रीमियम में चेंजेस किए हैं। तो uh, ऐसा कभी भी होता है तो इंश्योरर को प्रायर इंटीमेशन भी देना पड़ता है क्लाइंट को। इसका uh, जो समय है तकरीबन 3 से 6 महीने के बीच का होता है। इसके अलावा जब भी इंश्योरर ये डिसाइड करता है कि अब हम इन्हें प्रीमियम में कुछ चेंजेस करने हैं तो प्रीमियम में चेंजेस विदाउट आईआरडीए की अप्रूवल के नहीं होते हैं।
देन हम बात करते हैं एनहांस सम इंश्योर्ड की। सपोज करिए आपने 10 लाख रुपए की पॉलिसी परचेज की थी और आप at the time of renewal policy को 10 लाख से 15 लाख या 20 लाख या 25 लाख ले जाना चाहते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आप अपना सम इंश्योर्ड बढ़ाते हैं और ऐसी कंडीशन में आपके प्रीमियम में भी चेंज आता है। देन अगर आप रिन्यूअल के समय में ये चाहते हैं कि अभी मेरी पॉलिसी सिर्फ एक साल की चल रही है, अब से मैं दो साल का इकट्ठा प्रीमियम पे करता हूं या तीन साल का इकट्ठा प्रीमियम पे करता हूं, तो ऐसी कंडीशन में भी आपके प्रीमियम में चेंजेस आते हैं। uh, कुछ कंपनीज, रादर मैक्सिमम कंपनीज आज की डेट में रिन्यूअल पर डिस्काउंट ऑफर करती हैं by using their health app. तो आजकल वो आपको मोबाइल पर एक हेल्थ ऐप देती हैं जहां पर कि आप वॉकिंग पर या आ, बाकी दूसरे एक्सरसाइजेस के ऊपर अप टू थर्टी परसेंट तक का रिन्यूअल डिस्काउंट ले सकते हैं। देन लास्ट हम लोग बात करते हैं टैक्स बेनिफिट की। आप जो भी प्रीमियम पे करते हैं इंश्योरेंस कंपनी को, वो एप्लीकेबल होता है under tax benefit section eighty D. So eighty D के अंदर आप health insurance premium का टैक्स बेनिफिट ले सकते हैं, जहां पर आप खुद के लिए या अपने पेरेंट्स के लिए अगर health insurance पॉलिसी का प्रीमियम पे कर रहे हैं तो आप टैक्स बेनिफिट के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। यहाँ पर कुछ कंपनीज आपको इस तरीके का ऑप्शन भी देती हैं। सपोज करिए आप और आपकी वाइफ दोनों अगर वर्किंग हैं और आप दोनों टैक्स बेनिफिट चाहते हैं, तो आप एक ही हेल्थ पॉलिसी के लिए आप दोनों अपने अपने अकाउंट से प्रीमियम का पेमेंट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, प्रीमियम को लेकर आज हमने अपना टॉपिक डिस्कशन किया। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपकी कुछ और क्वेरीज हैं या uh, कोई भी आप कमेंट्स कर, कोई भी कमेंट करना चाहते हैं फर्दर uh, किसी और प्रोडक्ट को लेकर या इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर जो आज हमने डिस्कशन किया है, तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में जरूर uh, भेजिएगा। So friends, thank you, thank you so much for watching this video. Thank you, thank you so much.